काकेर से खबर आपको बता रहे हैं काकेर के गड़िया पाहड में दिखा हुआ तेंदुआ पत्थर पर बैठा दिखाई दिखाई दिया है तेंदुआ कुछ दिर बाद जाडियों की ओर भाग गया है तेंदुआ की वज़े से ग्रामिड देहसत में है आपको बता दे तेंद काकिर से खबर आपको बता रहे हैं जहां गडिया पाहड पर तिंदुअ दिखाई दिखाई है पत्तर पर बैठा हुआ दिखाई दिखाई दिया है तिंदुअ कुछ दिर बाद जाडियों के ऊर भाग गया तेंदुए की वज़े से देशत में लोग दिखाई दे रहे हैं कांकिर से खबर आपको बता रहे हैं तेंदुए दिखने से लोगों में देशत का माहौल है कांकिर के गड़िया पाट पर ये तेंदुए दिखाई दिया है पत्थर पर बैठा हुआ ये तेंदुवा दिखाई दिया है कुछ दिर बाद जाड़ियों की तरह भागया है ये तेंदुवा इस ख़बर पर जादा जानकरी के लिए सहयों की समवादा ता नितेश देवांगान हमारे साथ जोड़ चुके हैं नितेश तेंदुवा दिखाई दिया है ग्रामिनों में देशत का माहल बता जा रहा है कहां पर ये तेंदुवा दिखाई दिया है जी बता दूँँ सुबे मानिग बाग पर निकले सहर के कुछ लोगों ने गड़िया पहाड पर एक तेंदुवा को देखा है जहां पर तेंदुवा पस्थर पर बैठे अराम कर रहा था उसके बाद से ही जो मानिग बाग पर निकले लोगो वापस घहर आप पहुचे क्यो जो चंगली जानवर हैं वकसर निकला करते थे ऐसे मैं आज सुबह ही मानिग बाग पर निकले कुछ सहरवासियों ने इस तेंदुवा को देखा है और अक्सर इस गड़िया पहाड में तेंदुवा भालू जैसे जानवरों को भी देखा जाता है जी ने तेंदुवा को दी गई है क्योंकि तेंदुवा हमला भी कर सकता है जी बता दूँ कि जो कांकेर जीला कांकेर है उसके समीब बड़े बड़े पहार है उस पर अक्सर तेन्दवा और भालू जैसे जानवरों को देखा जाता है लेकिन वालू भालू का कहना है कि ये तेन्दवा आतंग तेन्दवा नहीं होने करण इसको जंगल में ही छोड़ द तेन्दवा दिखा है पत्तर पर बैठा हुआ ये तेन्दवा दिखाई दिया है कुछ दिर बाद जाड़ियों की ओर भा गया है तेन्दवा की वजह से देशत में लोग दिखाई दे रहे हैं